हेलो एवरीवन, ग्रीटिंग्स डियर। तो कैसे हैं बेटा आप सब? I hope you are also fine. तो ये आपकी वर्कशीट आ गई है बेटा, शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की वर्कशीट नंबर है बेटा ये एक आपकी, ये आपकी बेटा सातवीं क्लास की जो है विज्ञान की वर्कशीट है। आज आई है आपकी विज्ञान और जो है इंग्लिश की वर्कशीट। तो यहाँ पर विद्यार्थी को अपना नाम लिखना है, यहाँ अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखना है। ये वर्कशीट जो है बेटा 21 अक्टूबर 2020 की, यानी कि आपकी वेडनेसडे बुधवार की वर्कशीट है। तो चलिए करते हैं विद्युत चुंबक। आज का जो हमारा जो है टॉपिक है वो है विद्युत चुंबक। हमने पिछली वर्कशीट के बारे में भी जो है विद्युत चुंबक के विषय में पढ़ा था। चलिए आज फिर देखते हैं क्या दिया गया है। अगर आपने बेटा वर्कशीट शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएँ ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन और वर्कशीट टाइम से मिलती रहें। और बेटा आई होप आप हर रोज़ का कार्य हर रोज़ कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छे बच्चे हैं आप सब। बेटा डेली का काम डेली कीजिए ताकि आपको ज़्यादा काम हो जाने के बाद फिर दिक्कत होती है, काम करने का मन भी नहीं करना है करता है, इसलिए हर रोज़ का काम आप हर रोज़ करें। देखिए मनीष ने एक निर्माण क्षेत्र पर एक क्रेन को देखा। देखिए ये रही क्रेन, एक निर्माण क्षेत्र पर क्या देखा, कहीं काम हो रहा था, वहाँ क्या देखा, एक क्रेन को देखा जिसका अंतिम हिस्सा लोहे के एक विशाल टुकड़े से जुड़ा था। देखिए ये इसका अंतिम हिस्सा किससे जुड़ा है, लोहे के एक विशाल टुकड़े से जुड़ा जुड़ा था। उसने यह भी देखा कि इस पर चारों ओर कुछ तारे लिपटे हुए थे। यानी कि देखिए इस पर ये विशाल हिस्सा देखा उसने, मान लिया ये विशाल हिस्सा देखा, इस पर क्या लिपटी हुई थी बेटा, इस पर तारे लिपटी हुई थी। उसने बड़ी हैरानी हुई उसे, कैसे एक कर्मचारी बिना चुंबक के लोहे के इतने बड़े भार को उठाने के लिए इस क्रेन का इस्तेमाल कर रहा है। यानी कि देखिए उसको लगा कि कैसे एक कर्मचारी बिना चुंबक के लोहे के इतने बड़े तार को उठाने के लिए क्रेन का इस्तेमाल बड़ी आसानी से कर रहा है। वह अपने शिक्षक के पास गया। उसके शिक्षक ने बताया कि जब किसी तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो वह एक चुंबक की भांति व्यवहार करता है। यानी कि देखिए इस तार में से क्या हो रही थी, इस तार में से जो है विद्युत धारा प्रवाहित हो रही थी और विद्युत धारा प्रवाहित होकर वो क्या कर रही थी, वो एक चुंबक का काम कर रही थी। तो उसको देखकर ये सब बड़ी हैरानी हुई। आगे है बेटा, लोहे के किसी टुकड़े पर विद्युत रोधी तार से लिपटी विद्युत धारावाही कुंडली को क्या कहा जाता है, विद्युत चुंबक कहा जाता है। तो ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है बेटा। देखिए विद्युत चुंबक किसे कहा जाता है, अगर आपका क्वेश्चन आ जाए कि विद्युत चुंबक किसे कहा जाता है तो आप बताएंगे कि लोहे के किसी टुकड़े पर विद्युत रोधी तार से लिपटी विद्युत धारावाही कुंडली को क्या कहते हैं, विद्युत चुंबक कहते हैं।
विद्युत चुंबक की प्रबलता विद्युत धारा के प्रवाह को बढ़ाने व घटाने से क्रमशः बढ़ती व घटती है। यानी कि जो उसकी प्रबलता होती है वो विद्युत धारा के प्रवाह को घटाने से बढ़ भी जाती है और घट भी जाती है। आगे है विद्युत चुंबक के उपयोग। तो विद्युत चुंबक का उपयोग बेटा हम कैसे कैसे कहाँ कहाँ पर कर सकते हैं ये पढ़ेंगे। सबसे पहले इसका उपयोग कबाड़ से चुंबकीय पदार्थों को अलग करने के लिए किया जाता है। यानी कि जो है कबाड़ होता है, कबाड़ ये नहीं बेटा कि कूड़ा करकट, जो भी कबाड़ होता है, जैसे लोहे का जो सामान होता है उसको जो अलग करने के लिए चुंबकीय पदार्थों को अलग करने के लिए किया जाता है विद्युत चुंबक का प्रयोग। इसके बाद है बेटा छोटे विद्युत चुंबक का उपयोग डॉक्टरों के द्वारा दुर्घटनावश आंख में गिरे चुंबकीय पदार्थ के छोटे छोटे टुकड़ों को बाहर निकालने में भी किया जाता है। इसके अलावा बेटा खिलौनों में भी विद्युत चुंबक का उपयोग किया जाता है। देखिए ये रहा विद्युत चुंबक, जैसे यहाँ पर ये लेंगे, कोई लोहे का टुकड़ा लेंगे, उस पर ऐसे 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 कोई भी तार लपेट देंगे और देखिए यहाँ पर जो है तार यहाँ पर इसको जो है जोड़ दिया गया है। अगर हम इसको यहाँ से हटा देते हैं तो इसमें से विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होगी, अगर हम इसको जोड़ देते हैं यहाँ से तो इसमें से विद्युत धारा प्रवाहित होती है। तो ये क्या है बेटा, विद्युत चुंबक है। यानी कि एक जो है टुकड़ा लिया, उस पर जो है लोहे तार लपेट दिया उस पर, तो ऐसे ही इसमें से विद्युत धारा प्रवाहित हुई और वो क्या हो गया, विद्युत चुंबक बन गया। आगे है बेटा विद्युत घंटी। इसमें लोहे के टुकड़े पर तार के, तांबे के तार की कुंडली लिपटी होती है। यानी कि देखिए एक लोहे का टुकड़ा होता है, उस पर क्या होता है, तांबे के तार लिपटे हुए होते हैं और वो क्या है, कुंड ता, तांबे के तारों की कुंडली सी लिपटी होती है, यानी कि बहुत सारे तार लिपटे हुए होते हैं पतले पतले से। इसके बाद विद्युत चुंबक के निकट एक पतली पत्ती लगी होती है। क्या लगी होती है बेटा, विद्युत चुंबक के निकट एक पत्ती लगी होती है जिसके एक सिरे से हथौड़ा जुड़ा होता है। लोहे की पत्ती के समीप एक संपर्क पेंच होता है। जब लोहे की पत्ती इस पेंच से संपर्क में आती है तो विद्युत परिपथ पूरा हो जाता है। देखिए ये रहा, ये देखिए इस पे तार लिपटी हुई है और जब ये यहाँ पर ये घंटी है और यहाँ पर क्या लगा देती है बेटा, एक लोहे की पत्ती लगा देते हैं। देखो ये रही लोहे की पत्ती, जब ये इससे टकराती है तो क्या होता है, घंटी बजती है, विद्युत धारा इसमें से प्रवाह होती है तथा कुंडली से विद्युत धारा प्रवाह होती है और जिससे वह विद्युत चुंबक बन जाती है। तो ये किसका चित्र है बेटा, ये विद्युत घंटी का परिपथ है। आगे है कि क्या विद्युत चुंबक का उपयोग किसी कचरे के ढेर से प्लास्टिक को अलग करने के लिए किया जा सकता है, तो स्पष्ट कीजिए। तो बेटा किसी भी कचरे के ढेर से जो है प्लास्टिक को अलग करने के लिए चुंबक का, विद्युत चुंबक का उपयोग नहीं किया जा सकता, इस स्पष्ट करना है हमें। तो हम इसका उत्तर कैसे लिखेंगे बेटा, हम इसका उत्तर लिखेंगे कि यहाँ पर हम लिखेंगे कि नहीं। देखिए, हम यहाँ पर लिखेंगे नहीं, प्लास्टिक को कचरे से अलग करने के लिए विद्युत चुंबक का उपयोग नहीं किया जा सकता, क्योंकि प्लास्टिक की थैलियाँ चुंबकीय सामग्री नहीं है। क्या नहीं है बेटा? प्लास्टिक की थैलियाँ चुंबकीय सामग्री नहीं है। केवल चुंबकीय सामग्री जैसे लोहे को चुंबक द्वारा आकर्षित किया जा सकता है, यानी कि जो लोहे कबाड़ में जो लोहा होता है, सिर्फ उनको अलग करने के लिए जो है विद्युत चुंबक का प्रयोग किया जा सकता है। इसके अलावा प्लास्टिक की चीज़ों को जो है कचरे के ढेर से प्लास्टिक की वस्तुओं को बाहर निकालने के लिए जो है विद्युत चुंबक का उपयोग नहीं किया जा सकता। इसके बाद बेटा सेकंड क्वेश्चन है हमारा कि विद्युत धारा का प्रवाह बंद करने पर विद्युत चुंबक पर क्या प्रभाव पड़ता है। अगर हम देखिए बेटा, जैसे ये घंटी है, इसमें से अगर हम विद्युत धारा के प्रवाह को बंद कर देंगे तो क्या ये बजेगी? अगर इसमें से विद्युत धारा का प्रवाह जा, जाग, इसमें से विद्युत धारा का प्रवाह इसमें से जो है जाएगा तभी तो ये बजेगी। तो यहाँ पर हम लिखेंगे इसका आंसर बेटा कि जो है विद्युत धारा का प्रवाह बंद होने पर क्या होगा, विद्युत धारा का प्रवाह बंद करने पर विद्युत चुंबक का प्रभाव भी समाप्त हो जाएगा। तो देखिए अगर हम किसी भी चीज़ के तार को हटा देते हैं, देखिए ये है, जैसे हम इसको यहाँ से हटा देंगे, इस तार को यहाँ से हटा देंगे तो क्या इसमें जो है विद्युत धारा जाएगी? तो इसका आंसर हम लिखेंगे कि विद्युत धारा का प्रवाह बंद करने पर विद्युत चुंबक का प्रभाव भी समाप्त हो जाता है। तो क्या होगा बेटा, विद्युत चुंबक का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। इसके बाद बेटा क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारा कि विद्युत घंटी में विद्युत चुंबक होता है। तो ये बिल्कुल सत्य बात है बेटा, ये इसमें सत्य और असत्य दो दिए गए हैं, तो यहाँ पर जो है सत्य है ये कि जो है विद्युत घंटी में विद्युत चुंबक होता है। अगर चुंबक नहीं होगा तो वो बार बार उस जो है पत्ती से वो नहीं टकरा पाएगी, और जब इसमें से जो देखिए विद्युत धारा का प्रवाह होता है तभी तो ये इससे टकराती है, अगर इससे नहीं टकराएगी, अगर इसमें चुंबक नहीं होगा तो बार बार इसके पास नहीं आ पाएगी और वो जो घंटी है वो नहीं बजेगी। तो इसलिए ये बात सत्य है कि विद्युत घंटी में विद्युत चुंबक होता है। आगे बेटा संदेश है कि नियमित रूप से अपने हाथों को साबुन और पानी से धोएं। तो बेटा यहाँ पर होती है आपकी वर्कशीट कंप्लीट। तो I hope आपको समझ में आ गई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो please like share and subscribe करना ना भूलें। Thank you बेटा, thanks for watching, और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।